सेट पर इस बड़े सुपरिश्टार के बेटे के लिए चाय बनाते थे गोविंदा जिहाँ दोस्तों अपने टाइम के सुपरिश्टार आज हम बात करने जा रहा हैं चीची यानि गोविंदा के बारे में तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे अपने यूट्यूब चैनल राज का अंदाज में सैट पर इस बड़े सुपरिश्टार के बेटे के लिए चाहे बनाते थे गोविंदा सुपरिश्टार गोविंदा भले ही किसी फिलिम में नजर ना आते हो लेकिन उनका स्टारडम और उनकी फिल्मों का क्रेज आज भी बरकरार है गोविंदा ने कई बेहतरीन फिल्में थेटर में रिलीज की हैं एक बक्त तो ऐसा होता था कि साल भर एक्टर की फिल्में एक के बाद एक रिलीज होती थी बेहत कम बक्त में गोविंदा ने अपनी पहचान बना ली थी उनकी सुरुवाती कुछ फिल्मों के बाद ही सभी को ये पता चल गया था कि नया सुपरिश्टार आ गया है लेकिन बड़े एक्टर बनने के बाद भी गोविंदा अक्सर दूसरे बड़े सुपरिश्टार के लिए अक्सर चाय बनाया करते थे ये बच्चा कोई और नहीं बलकि मितुन चक्रवर्ती के बेटे नमासी चक्रवर्ती थे इस बात का खुलासा भी उनहीं ने किया है नमासी ने अपने पुराने इंटर्वियो के दौरान बताया था कि जब वो स्वैट पर जाते थे तो गोविंदा उनके लिए चाय बनाते थे उस दौरान नमासी काफी कम उमर के थे और अपने पित्व में चक्रवर्ती के साथ फिल्मों की सूटिंग देखने के लिए सैट पर जाया करते थे और गोविंदा आज भला ही फिल्मों में नजर ना आते हो तो मगर गोविंदा के एक अपना दौर राह है गोविंदा को पुरा हिंदुस्दान पसंद करता था मगर ऐसा क्या हुआ जो कि गोविंदा आज ना फिल्मों में दिखाई देते है और ना ही उन्हें फिल्मों में लिया जाता है तो दोस्तो मेरी अगली वीडियो ऐसे ही किसी विसे पे होगी तो जब तक के लिए नमशकार अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें और हाँ कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके आप गोविंदा के लिए कुछ भी बता सकते हैं मिलूंगा ऐसी कोई दूसरी बॉलिवोड श्टोरी के साथ इसी चैनल पर जब तक के लिए नमशकार दोस्तो